अज़ादी बच्छाव नीज चैनल में से भी दरशकों का सौगत है देश क्रोना की दूसरी लहर से जूजी रहा है कि अब एक्सपर्ट का कहना है कि क्रोना की तीसरी लहर का सामना जल्द हो सकता है और इस लहर में 5 साल के बच्छों से लेकर 18 साल तक के बच्छों को बड़ी तेजी से प्रभावित कर सकता है जिसे देख सौलापूर महानगर पालिका में आज तीसरी लहर को रोखने की तयारी शुरू की गई है महापालिका उपायुक्त धनराज पांडे ने आज बच्छों के डॉक्टर्स की एक मीटिंग बुलाई जिसमें एक खास डॉक्टर्स की टीम तयार कर ट्रेनिंग ली जाएगी और शहर के सरकारी हस्पतालों में 15 फीवर ओपिडी की शुरूआत की जाएगी ताकि शहर में तीसरी लहर का सामना आसानी से हो सके